हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। मैं हूं ताज। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो हम लोग Capacitor bank इंस्टॉल करते हैं वो कितने kVAR का इंस्टॉल करेंगे, कितने किलोवाट के लोड के लिए। जनरली आप लोगों को पता है कि हम लोग जितने भी इंडस्ट्रियल या कॉमर्शियल प्रोजेक्ट होते हैं उनमें हम लोग Capacitor bank का यूज़ करते हैं। Capacitor bank का यूज़ हम लोग PowerFactor को कंट्रोल करने के लिए करते हैं। हम लोगों को पता है कि जितने भी इंडक्टिव load होते हैं, जैसे कि एसी हो गया, मोटर हो गया, पंप हो गया, या फिर और भी जो भी जैसे जो electrical मशीन हो गई, वो सारे इंडक्टिव load हमारे PowerFactor को कम करते हैं। और जैसे ही हमारा PowerFactor डाउन होगा, हमारा जो electrical सिस्टम है उसकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी। मतलब वो हमारा किलो, वो हमारा जो है पावर जो है वो ज़्यादा कंज्यूम करेगा, मगर जो एफिशिएंट वो कम होगा। मतलब हमारा जो इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट भी है वो भी बढ़ेगा और हमको पावर आउटपुट में कम मिलेगा। मतलब हमारा किलोवाट जो रहेगा वो हमें ए, कम मिलेगा। तो इसलिए हम लोग PowerFactor जो है वो PowerFactor को कंट्रोल करने के लिए हम लोग Capacitor bank यूज़ करते हैं। PowerFactor का जो आइडियल वैल्यू है वो वन होना चाहिए। मतलब अगर PowerFactor वन होगा एसी सिस्टम में तो हमारा सिस्टम जो है हंड्रेड परसेंट इफिशियंट होगा। मतलब हमारा सिस्टम जो electrical सिस्टम है वो फुल्ली एफिशिएंट सिस्टम कहा जाएगा। मगर electrical सिस्टम में PowerFactor जो है एसी load में कभी वन नहीं होता है, हमेशा ज़ीरो से वन के बीच में होता है। अब वो वो जो PowerFactor का वैल्यू है वन से जितना भी करीब रहेगा, वन से जितना भी नज़दीक रहेगा, हम जानेंगे कि वो सिस्टम हमारा electrical सिस्टम उतना ज़्यादा एफिशिएंट है। अगर वन से जितना दूर रहेगा वो सिस्टम उतना ज़्यादा ख़राब होगा। मतलब PowerFactor का जो आइडियल वैल्यू वन से नज़दीक होना चाहिए। मतलब अगर वन ना हो तो ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव हो, ज़ीरो पॉइंट नाइन हो, और अगर ज़ीरो पॉइंट एट हो गया तो वो बहुत PowerFactor ख़राब माना जाता है। अगर सेवन हो गया उससे ज़्यादा ख़राब हो गया, ज़ीरो पॉइंट सिक्स हो गया तो उससे ज़्यादा ख़राब हो गया। तो इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं कि जो PowerFactor का वैल्यू है हमारा वन से बिल्कुल नज़दीक हो। तो जितना ज़्यादा वन से करीब होगा और ज़ीरो से दूर होगा वो हमारा PowerFactor आइडियल के करीब होगा और वो सिस्टम हमारा electrical सिस्टम एफिशिएंट होगा और हमारा जो इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल होगा वो भी कम आएगा उस वजह से। तो मतलब क्योंकि अगर PowerFactor हमारा कम होगा तो हमारा जो सिस्टम में पावर तो रहेगा, लेकिन हम लोग यूज़ का जो एक्टिव पावर हो, होगा वो बहुत कम होगा और जो टोटल पावर में एक्टिव पावर कम होगा, मतलब हम लोग यूज़ जो पावर कर सकते हैं वो कम कर पाएंगे। तो इसलिए हम लोग एफिशिएंट सिस्टम को एफिशिएंट बनाने के लिए Capacitor bank का इंस्टॉल कर, को इंस्टॉल करते हैं। और Capacitor bank जो रहता है हमारा वो हम लोग kVAR में उसका, उसको डिनोट करते हैं। सो हमारा अगर लेट से 500 किलोवाट का सिस्टम है उसमें कितने kVAR का Capacitor bank होगा, इस चीज़ को मैं आज बताऊंगा। इट्स मतलब कोई भी load के लिए हमारा कितने kVAR का Capacitor bank यूज़ करेंगे वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। मतलब इस वीडियो में आपको Capacitor bank का कैलकुलेशन सिखाऊंगा कि कैसे Capacitor bank को कैलकुलेट करते हैं किसी भी सिस्टम में कितने कितने किलोवाट के लिए। मैं एक वीडियो के लास्ट में मैं एक शॉर्टकट फार्मूला भी आपको बता दूंगा जिसके थ्रू आप जो है आसानी से किलो कितने किलोवाट के सिस्टम में कितने किलोवाट का Capacitor bank लगाएंगे वो आप बता सकोगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। Capacitor bank के साइज से कैलकुलेशन के लिए एक फार्मूला होता है जो कि बिल्कुल आसान है, तो उसको मैं अभी आपको लिख कर बताऊंगा। तो वो जो Capacitor bank के साइज़ का फार्मूला है वो है पी। पी का मतलब होता है power tan phi one minus tan phi two. ये फार्मूला है हमारा किस चीज़ के लिए, Capacitor bank साइज़ के लिए। कैपेस-, Capacitor bank साइजिंग का फार्मूला है ये, kVAR में ये हमारा डिनोट करते हैं हम लोग। तो यहाँ पर P हो गया हमारा किलोवाट, मतलब कितना किलोवाट का हमारे पास सिस्टम है। अभी हम लोग का लोड जो है हमारे एमडीबी में कितने किलोवाट का लोड आ रहा है। लेट से हमारे एमडीबी में P is equal to मतलब 500 किलोवाट है, मतलब टोटल लोड हमारा 500 किलोवाट है हमारे पास, ठीक है। और हमारा जो अभी जो कमर्शियल बिल्डिंग होता है, बिल्डिंग से, मतलब बिल्डिंग प्रोजेक्ट में, उसमें जनरली जो power factor रहता है, जैसे जो मशीन इंस्टॉल करते हैं एसी और फिर सारा कुछ, तो हमारा power factor जनरली उसमें 0.8 रहता है। तो cos phi is equal to 0.8 है मतलब हमारा। तो जो ये जो cos phi 0.8 है मतलब power factor जो है, power factor ये cos phi is equal to 0.8, मतलब ये 0.8 है तो उतना एफिशिएंट नहीं है। हमें क्या चाहिए, हमें आउटपुट में चाहिए एटलीस्ट 0.95, मतलब तब जाके वो सिस्टम हमारा एफिशिएंट होगा और हम ज़्यादा से ज़्यादा जो पावर है जो Transformer से केवीए निकल रहा है उसको यूज़ कर पाएंगे। तो ये हमारा फाइव वन हो गया, ये हमारा सिस्टम में 0.8 का कैपेसिटर, 0.8 का power factor है। हमें चाहिए क्या आउटपुट, जो, हमें जो power factor जो हमारा डिमांड है वो चाहिए कॉस फाइव टू। हमें क्या चाहिए, 0.95 चाहिए। ओके, ये power factor हमारा एटलीस्ट हमें चाहिए, आइडियल है। मतलब वन तो नहीं, मतलब वन तो हमें नहीं चाहिए, मतलब वन अगर चाहेंगे तो वो ज़्यादा कॉस्ट उसमें वो ज़्यादा kVAR का लगाना पड़ेगा। जनरली हम लोग 0.95 हम लोग एटलीस्ट हमारा जो आउटपुट होना चाहिए, तो इसलिए हम लोग का जो डिमांड रहता है वो 0.95 ही रहता है ज़्यादातर केस में। अगर आपको कुछ स्पेशल कंडीशन है, आपको 0.99 चाहिए तो आप इस कॉस फाइव के टू के वैल्यू को 0.99 कर सकते हो, ठीक है। ये हमारा power factor 2, ये हमें हमारा आउट में मतलब ये हमें चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो कॉस फाइव वन है 0.8 है, यहाँ से हम लोग फाइव वन का वैल्यू निकाल लेंगे। तो क्या होगा, फाइव वन का value phi one is equal to cos inverse 0.8 हो जाएगा।
Cos inverse 0.8, cos inverse 0.8 का वैल्यू कितना आएगा, हम कैलकुलेटर में कैलकुलेट अगर करते हैं तो ये हमारा 36.87 आएगा, ठीक है। फाइव वन का वैल्यू हमारा निकल गया thirty seven, thirty six point eight seven. उसके बाद cos phi two is equal to zero point nine five है, मतलब हमें चाहिए 0.95, तो फाइव टू का वैल्यू हमारा कितना आएगा, cos inverse 0.95। Cos inverse zero point five nine five का वैल्यू कैलकुलेटर से कैलकुलेट करने पर 18.19 आएगा, ठीक है। तो अब हमारा फाइव टू का वैल्यू आ गया, फाइव वन का वैल्यू निकल गया। पावर जो हमें पता है कितना हमारा सिस्टम में 500 किलोवाट का, अगर आपका कोई सिस्टम 1000 का है तो आप इसके जगह 1000 किलोवाट रख सकते हो, आपका 250 किलोवाट का सिस्टम है तो 250 डाल सकते हो। अभी हमारा पावर टेन फाइव वन, तो टेन लिखा, फाइव वन का वैल्यू हमने निकाल लिया है 36.87। उसके बाद माइनस फाइव टू का वैल्यू टेन फाइव टू, ये हमारा 18.19 ये हो गया। P ten five, ten thirty six point eight seven का वैल्यू कैलकुलेटर में कैलकुलेट करने पर 0.75 आएगा, ठीक है। उसके बाद टेन एटीन पॉइंट वन नाइन का वैल्यू कैलकुलेटर में कैलकुलेट करने पर 0.328 आएगा, ओके, ठीक है। उसके बाद पावर का वैल्यू हमें पता है कि कितना है, 500 है, 500 किलोवाट। इतना में से इतना अगर हम लोग माइनस करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा 0.42 आएगा, ठीक है। अब देखिए तो हम लोग 500 में 0.42 को मल्टीप्लाई करेंगे, 0.42 को 500 में मल्टीप्लाई करने पे जो वैल्यू हमारा आएगा वो जो है हमारा kVAR का रेटिंग होगा। अभी हम लोग ये देखो, इसको, अ, मैं कैलकुलेट करता हूँ। अभी जो है कैलकुलेटर में, अ, 500 को 0.42 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा 210 kVAR आ गया, ठीक है। ये हमारा Capacitor bank का वैल्यू हो गया, मतलब 500 किलोवाट के लिए जो 210 kVAR का Capacitor bank लगाएंगे। इसी तरह अगर हमारा लोड रहेगा 1000 किलोवाट, लेट से हमारे पास P का वैल्यू 1000 किलोवाट है, तो ये देखो ये हमारा शॉर्टकट फार्मूला हो गया, आप हर जगह यूज को यूज कर सकते हो। तो इसको क्या करेंगे, P को, kVAR निकालने के लिए 1000 मल्टीप्लाइड बाय 0.42, अगर आपको cap-, अ, power factor zero point nine five, अ, पॉइंट नाइन फाइव करना है तो 1000 को जैसे ही आप 0 से मल्टीप्लाई, अ, 0.42 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका जो वैल्यू आएगा वो आएगा 420 kVAR. तो Capacitor bank को हम लोग kVAR में डिनोट करते हैं। तो ये देखो 1000 किलोवाट के लोड के लिए हमारा 420 kVAR का Capacitor bank लगेगा। Capacitor bank पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, मैंने दिखाया है कि कैसे Capacitor bank इंस्टॉल करते हैं हम लोग एलवी रूम में। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप मैं, मैं आई बटन में ऊपर लिंक दे दे रहा हूँ, उस पर आप जाकर वो वीडियो देख सकते हो। आई होप कि आपको ये वीडियो पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपको किसी तरह का कोई भी डाउट है तो आप मुझे मैसेज में पूछ सकते हो, कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।